Good morning everyone. Theory of learning या theories ऑफ learning, ठीक है। theory ऑफ learning कितने टाइप्स की होती है, पर दिमाग में होता है कि learning कितने टाइप्स की होती है। तो theory ऑफ learning होती है आपके तीन टाइप्स। तो पहले आते हैं आप लोग बिहेवियरिज्म वाले सेक्टर, फिर आते हैं कॉग्निटिज्म वाले, फिर आते हैं सोशल learning वाले। तो बिहेवियरिज्म किसने दिया था? बिहेवियरिज्म वॉस्टन ने दिया था, वॉस्टन ने। और वॉस्टन के बाद आते हैं बिहेवियरिज्म में थॉर्नडाइक, उसके बाद आते हैं थॉर्नडाइक की जो theory का नाम था उसका था ट्रायल एरर theory. उसके बाद आते हैं स्किनर, स्किनर ने दिए थे ऑपरेंट कंडीशनिंग theory. Then आते हैं पैवलॉव, उन्होंने दी थी क्लासिकल कंडीशनिंग। अब आते हैं हम लोग कॉग्निटिज्म के तरफ। कॉग्निटिज्म की theory जो दी थी वो निसर ने दी थी। और उसके बाद कॉग्निटिव की theory स्टार्टिंग जो पहले बोलते हैं जिसको फादर ऑफ कॉग्निटिव डेवलपमेंट, वो थे पियाजे, ठीक है। लेकिन सबसे पहले बात कॉग्निटिज्म की निसर ने की थी। उसके बाद पियाजे ने आती है कॉग्निटिव डेवलपमेंट theory, जो सबसे फेमस theory आपको पता है। Then उसके बाद आते हैं ब्रूनर की theory डिस्कवरी learning. उसके बाद थर्ड आती है ऑसुबल की theory मीनिंगफुल learning, ठीक है। उसके बाद आती है आपकी सोशल learning theories, ठीक है। तो सोशल learning theories की स्टार्टिंग कर्ट लेविन ने की थी और इसमें सबसे फेमस हमारे बंडोरा की सोशल learning theory, ठीक है। अब बिहेवियरिज्म और कॉग्निटिज्म मिक्स्ड जो होते हैं या जिसको मिक्सचर बोल सकते हैं, तो जिनमें बिहेवियरिज्म की भी बातें हैं और कॉग्निटिज्म की भी बातें हैं, वो है टॉलमैन की साइन learning theory, हल की ड्राइव रिडक्शन theory, गैने की हायरार्की ऑफ learning, ठीक है। एंड then Vygotsky के आते हैं, तो वाइगोत्स्की में आपका मिक्स्ड होता है कॉग्निटिज्म और सोशल learning, ठीक है। मतलब थोड़ा सा कॉग्निटिज्म की बातें भी होती हैं, थोड़ी सी सोशल learning की बातें भी होती हैं। तो वाइगोत्स्की ने दी थी आपकी सोशल कॉग्निटिव, कॉग्निटिव theory, ठीक है। Thank you everyone.